एगर है तिटे आपके डॉकुमेंट्स व प्लोट करें मतलब कि उनको वेशा ही डॉकुमेंट्स मिला है попроб के लिगe हो गया है तो इस case में सबसे पहले चीज अगर आपको लगता है कि आपका document 100% शही था जैसे कि mark seat हो गई 12th का certificate हो गया अगर इन चीजों को भी not verified कर रहे हैं तो पहले चीज तो आप उस document को अपने किसी या फिर किसी जानने वाले में से मैच करके देखो कि ऐसा क्या issue आ रहा है जो आपके में कमी है ऐसा क्यूं not verified वाला symbol आ रहे हैं अगर आप देख रहे हैं कि सारी चीजें बिल्कुल सही है उसके बाद भी not verified आ रहे हैं तो आप इसको help desk के लिए मैंने लास्ट वीडियो में बताया था कि कैसे contact करना है तो help desk में आपको पूछना है mail करना है कि यह मेरा document एक दम सही है then यह not verified क्यों है अगर इसका reason मुझे मिल जाएगा then I'll upload it letter और दूसरी चीज़ यह कि बहुत लोगों का जो not verified हो जा रहा है उनको यह tension हो रही है कि उन्होंने जो fee payment कर दी है क्या वो वापस आएगी तो हाँ अगर आपका document verification नहीं हो पा रहा है या फिर किसी वज़े से आपक payment वापस हो जाएगा और जो payment रुख जाती है जिसके लिए निफ नहीं पे करता है वो आपका registration fee होता है around 10,000 रुपीज जो कि जिसके लिए आप refund वाला एंग्जर भी फिल करते हो कि आपका registration वाला part आपको वो नहीं पे करेंगे other जो भी remaining around आपका 57,000 वो आपको back मिल तो फिर आपको पैसे refund नहीं होंगे तो इसलिए इस चीजों का भी ध्यान रखें कि जो भी लोगों का document not verified हो रहा है उनको 5 जुलाई के बाद उनको resubmit करने का time मिलेगा कि जिनका भी document गलत है जो भी है वो दुबारा से submit कर पाएंगे और इसके लिए बहुत से लोगों का यह भी problem है कि जिनका OBC certificate नहीं आया है या फिर आपका EWS certificate नहीं आया है तो उसके लिए अभी आपके पास receipt हो तो receipt आप upload कर दो जादस जादा यही होगा कि not verified हो जाएगा और not verified होने के बाद आपको एक option और मिल जाएगा उस वक्त तक हो सकता है कि आपका EWS certificate या फिर जो भी certificate OBC वगरा है वो आपको मिल जाएगा तो basically मेरा कहने का मतलब यही है कि not verified देखके बहुत दा परिशान होने की जुरत नहीं है अभी एक और मौका आपको दिया जाएगा document को verify करने का और clear करने का otherwise fee related बहुत सारी issues आ रहे हैं कि आपका UPI से नहीं हो पाना या फिर credit card से आपक जो limit है 50,000 है 20,000 है उसके लिए मैं यह prefer करूंगी कि आप लोग खुझ से अगर आपको लगता है कि आपके credit card debit card जो भी है उसका अगर नहीं हो पा रहा है तो प्लीज आप अपना money लो और bank जाओ बैंक में जाओगे वो लोग bank transfer net banking कुछ न कुछ करके आप कफी payment कर देंगे तो फिर कोई problem नहीं होने वाली है इसलिए अगर fee से भी related को issue है तो आप लोग bank जाकर check कर लो I hope so कि आपको ये बात clear हो गई होगी कि not verify होने पर क्या करना है आपको so basically you have time तो आराम से अपने document submit करो बहुत जादा rest में भी मत आ जाओ कि नहीं अब हम गलत ही submit करेंगे बाद में सही submit करेंगे ऐसा भी मत करो बट अगर बहुत जादा आपके पास emergency नहीं हो पाया last day तक तो आप ये चीज़ कर सकते हो last day को 4 PM तक सभी लोग अपने document submit कर दें क्योंकि उसके बाद कभी भी portal बंद हो सकता है it can be happen कि रात के 12 बजे बंद हो बद आपको रात के 12 बजे तक risk लेनी के जुरत नहीं है हम 5-6 days का time मिला था अच्छी कासी quantity थी time की तो please 4 PM अगर आपको करना है 5 July को तो फूर पीम तक करके सारा जैस कंप्लेट कर लें thank you so much